कनिष्क उस सुनसान सड़क पर तेज रफ्तार में गाड़ी चलाए जा रहा था। उसके चेहरे के भाव देखकर लग रहा था जैसे कि उसका ध्यान ही नहीं था रास्ते पर। So the best student of the year award goes to Kanishk Joshi. Announcement सुनकर ऑडिटोरियम में आगे की सीट पर बैठे मिस्टर आनंद और अमर सिंह जी खड़े होकर तालियां बजाने लगे। तीसरी क्लास में पढ़ने वाला कनिष्क अवार्ड हाथ में लिए उन दोनों की तरफ भागा। आनंद जी ने अपनी बाहें फैला दी उसे गोद में लेने के लिए, लेकिन कनिष्क तो अमर जी के गले जा लगा। अमर जी ने उसे गोद में उठा लिया और माथे पर चूमते हुए कहा, बेटा ऐसा नहीं करते, देखो तुम्हारे डैड रूठ गए। छोटे कनिष्क ने अपने हाथों से आनंद जी के गालों को छुआ और कहा, डैड आप मेरे डैड क्यों बने? मुझे अंकल को अपना डैड बनाना था। आनंद जी ने हंसते हुए अमर जी को देखा और कहा, अच्छा अब बात यहाँ तक आ पहुँची, आपने बहुत बड़ी गलती कर दी। इसकी पेरेंट्स टीचर मीटिंग में इसका बाप बनकर अब ये मुझे ही छोड़ रहा है। अब मैं क्या करूँ? तुम तो व्यस्त रहते हो, कोई तो होना चाहिए ना हमारे कनिष्क का ख्याल रखने के लिए। अमर जी ने कहा, I love you daddy. कहते हुए कनिष्क ने अमर जी का गाल चूम लिया। तभी फ़ोन बज उठा। पुरानी यादों में खोया कनिष्क जैसे वापस लौटा हो। उसने अपने गालों पर बाह बह रहे आंसुओं को पोंछा और गाड़ी एक साइड में लगाकर फ़ोन उठाया। कहिए डैड, कनिष्क ने कहा। तुम रो रहे हो? आनंद जी ने उसकी बात सुनकर कहा। नहीं, कनिष्क ने कहा। ठीक है, जब तुम अच्छा महसूस करो तो हॉस्पिटल आ जाना। आरोही एक पल के लिए भी उनसे दूर नहीं हट रही है, आनंद जी ने कहा और कॉल कट कर दिया। कनिष्क घुटनों के बल ज़मीन पर बैठ गया। उसने अपना सिर नीचे झुका लिया और रोंधी हुई आवाज़ में कहने लगा, अब मेरा ख्याल कौन रखेगा? कौन रोज़ रात में मुझे फ़ोन करके खाने के बारे में पूछेगा? कौन मेरे साथ हर्स राइडिंग करेगा? आपने मुझे अकेला क्यों छोड़ दिया? कहते कहते कनिष्क की आंखें फिर नम हो गई। इधर हॉस्पिटल में आरोही एक टक अपने दादाजी के बेजान शरीर को देख रही थी। उसकी आंखें लाल हो चुकी थी। दादू, मैं अकेली अब क्या करूं? आपके बिना मैं क्या क्या संभालूंगी? आप मम्मी डैडी की तरह मुझे छोड़कर क्यों चले गए? दादू, आखिर आपको जाने की इतनी जल्दी क्या थी? बचपन से लेकर अब तक मुझे खुद से दूर रखा और आज खुद ही दूर चले गए। आप ऐसा कैसे कर सकते हो? आरोही लगातार आंसू बहाते हुए कह रही थी। आनंद जी के लिए उसे इस हालत में देखना मुश्किल हो रहा था। वो बाहर आ गए। एम्बुलेंस रेडी है सर।
उन्हें घर ले जाने के लिए एक आदमी ने आकर आनंद जी से कहा। ठीक है, आनंद जी ने जवाब दिया। आनंद जी खिड़की के पास आ गए। उन्होंने देखा कनिष्क आ चुका था। कुछ ही देर में कनिष्क ऊपर आया और आनंद जी को देख उन्हें आंखों से शांत करने का इशारा किया और खुद आरोही के पास चला गया। अंदर आकर उसने आरोही के कंधे पर हाथ रखा। मैडम, अब हमें इन्हें घर ले चलना चाहिए। मुझे कहीं नहीं जाना और बेहतर होगा तुम भी चले जाओ, आरोही ने खड़े होकर कहा। कनिष्क ने आरोही की आंखों में देखकर कहा, देखिए आप अब कोई साधारण लड़की नहीं हैं जो आप दुख दुनिया को दिखा रह सकें। आप मालिक हैं इनकी कंपनी की, आपको मजबूत बनना होगा। आप मजबूत बनेंगी तभी कंपनी के बाकी लोग भी इस हादसे से उबर कर अपने काम पर ध्यान देंगे। इन्होंने जो एम्पायर खड़ा किया है और आपको उसकी इज्जत करनी होगी। एक लीडर इस तरह सबके सामने नहीं रो सकती, समझी आप? आरोही कनिष्क को देखे जा रही थी। उसने रोते हुए कहा, तो क्या करूँ मैं, अकेली हो गई हूँ पूरी तरह। तुम्हें क्या मालूम दादू मेरे लिए क्या थे, वो मुझे ऐसे बीच में छोड़कर चले गए और तुम कह रहे हो मैं हिम्मत से काम लूँ। नहीं करना मुझे कुछ। कहते कहते आरोही फूट फूट कर रोने लगी। कनिष्क ने उसे देखा और गले से लगा लिया। कुछ देर तक आरोही उसके गले लगी रही, फिर उससे दूर हो बाहर निकल आई। आनंद जी ने मेडिकल स्टाफ को अंदर जाने का इशारा किया और उन्हें बॉडी घर ले जाने के को कहा। अमर जी के बंगले पर लोगों का तांता लगा हुआ था। एक एक कर नामी हस्तियाँ उनके अंतिम दर्शन को आती जा रही थी। कुछ ही देर में अरिहंत की गाड़ी भी अमर जी के बंगले पर आकर रुकी। उसने ड्राइवर को जाने का इशारा किया और खुद अंदर चला आया। हॉल के बीचों बीच अमर जी की बाड़ी रखी हुई थी। आरोही अमर जी के करीब बैठी हुई थी। कनिष्क एक तरफ कोने में खड़ा था। आनंद जी आए हुए लोगों से संतावना ले रहे थे। अरिहंत जैसे ही अंदर आया, गंभीर चेहरा लिए उसके हाथों में कुछ फूल थामे और अमर जी के पैरों के पास रख दिए और हाथ जोड़कर आरोही के पास बैठ गया। आरोही ने अरिहंत को देखा, फिर अपने दादाजी को देखने लगी। अरिहंत ने आरोही के सर पर हाथ फेरा, फिर कहा, बेटा तुम्हारा दुख मैं समझ सकता हूँ। इतनी कम उम्र में तुम्हारे ऊपर इतनी बड़ी जिम्मेदारी आ चुकी है। इस कंपनी को चलाना तुम्हारे लिए बड़ी चुनौती रहेगी, लेकिन तुम चिंता मत करो, हम सब तुम्हारे साथ हैं। Thank you uncle, आरोही ने कहा। अरिहंत वहाँ से उठकर चला गया। अमर जी का अंतिम संस्कार हो चुका था। शमशान से कनिष्क और आरोही लौट आए थे। आनंद जी ने कनिष्क को आरोही के साथ ही रहने के लिए कहा था। शाम हो चुकी थी। मैडम आप फ्रेश हो जाइए, तब तक मैं आपके लिए खाना लगवा देता हूँ। कनिष्क ने कहा, मेरा मन नहीं है, तुम खा लो या फिर अपने घर चले जाओ, मेरी वजह से परेशान मत रहो। आरोही ने कनिष्क को देखकर कहा। कनिष्क आगे आया। उसने आरोही के दोनों हाथ अपने हाथों में लेकर कहा, मैडम, सर ने मुझे आपका ध्यान रखने के लिए कहा था, आपको ऐसे कैसे छोड़कर जा सकता हूँ? आरोही ने कनिष्क की तरफ देखा और उसके गले लग गई। तुम जानते हो, जब मैं पाँच साल की थी तब एक एक्सीडेंट में मेरे मॉम डैड की डेथ हो गई। ना जाने क्यों दादाजी ने मुझे तब ही ऑस्ट्रेलिया भेज दिया था। आज लग रहा था कि वो जानते थे वो मेरा साथ ज़्यादा नहीं दे पाएंगे, इसलिए उन्होंने मुझे खुद से दूर रखा कि कहीं मैं उनकी आदत ना लगा लूँ और उनके बिना पूरी तरह अकेला ना महसूस करूँ। लेकिन क्या वो ये नहीं जानते थे कि मैं उनके बिना अकेली से भी ज़्यादा अकेली हो जाऊँगी। कनिष्क ने आरोही के सर पर हाथ फेरा और कहा, आप अकेली नहीं हैं, हम सब आपके साथ हैं। आरोही ने गले लगाया ही अपना सर ऊपर कर कनिष्क को देखा और कहा, लेकिन तुम्हारी तो गर्लफ्रेंड है। कनिष्क ने आरोही को खुद से अलग कर दिया। हाँ तो मैडम, उसके लिए आपको तो नहीं छोड़ सकता, लेकिन आपके लिए उसको छोड़ दूंगा, बस आपकी एक ऑर्डर की ज़रूरत है। आरोही हॉल से अपने कमरे में जाने लगी। सीढ़ियों पर जाकर उसने कनिष्क को पलटकर देखा और कहा, कल शाम को सात बजे क्लब हंड्रेड में तुम्हें ऑर्डर मिल जाएगा। कहकर वो मुस्कुराते हुए अपने कमरे में चली गई। कनिष्क अपने घर लौट आया। आनंद जी बालकनी में खड़े हुए थे। कनिष्क ने उनके कंधे पर हाथ रखा और कहा, डैड, अब आगे क्या? आनंद ने कनिष्क को देखा। मुझे ये एक्सीडेंट एक्सीडेंट बिल्कुल नहीं लग रहा। कनिष्क के चेहरे पर गंभीरता छा गई। उसने पूछा, क्या मतलब है आपका? मतलब ये है कि पूरे रास्ते में सीसीटीवी कैमरा लगे हुए हैं, सिर्फ उस मोड़ पर नहीं। और एक्सीडेंट उसी मोड़ पर क्यों हुआ, उससे आगे या पीछे क्यों नहीं? क्योंकि अगर ऐसा होता तो एक्सीडेंट करने वाला कैमरे में आ जाता। आनंद जी ने कहा, एक बात बताइए डैड, आरोही की मॉम डैड का भी तो एक्सीडेंट हुआ था, वो कैसे हुआ? कनिष्क ने पूछा। आनंद जी बालकनी से निकलकर अंदर आकर सोफे पर बैठ गए। कनिष्क भी उनके पीछे पीछे सोफे पर आ गया। आनंद जी ने कहना शुरू किया, उस दिन सभी लोग अमर जी के बेटे को नया चेयरमैन बनाने की तैयारी में लगे हुए थे। उनकी बहू और पोती आरोही उस दिन ऑस्ट्रेलिया से लौटे थे। अमर जी का बेटा उन्हें लाने एयरपोर्ट गया हुआ था। एयरपोर्ट से लौटते वक्त कार के ब्रेक फेल होने की वजह से उनका एक्सीडेंट हुआ और उनकी तेज़ रफ्तार गाड़ी हाईवे पर खड़े ट्रक में जा घुसी। आरोही की किस्मत अच्छी थी कि वो बच गई, लेकिन उसके माता पिता नहीं रहे। आनंद जी ने अपनी बात ख़त्म की। बहुत बुरा हुआ उनके साथ, पता नहीं अब सब कुछ कैसे संभालेगी? कनिष्क ने चिंता जाहिर करते हुए कहा, हमें उसका साथ देना होगा। आनंद जी ने जवाब दिया कि उसका फ़ोन बज उठा। उन्होंने देखा कि आरोही का फ़ोन था। हेलो, आनंद जी ने कहा और फ़ोन स्पीकर पर कर दिया। अंकल, कल सुबह जल्दी ही आप मेरे घर आ जाइए, क्योंकि अब दादाजी का पद संभालने के लिए मैं और देर नहीं करना चाहती, आरोही ने कहा। हाँ बेटा, ज़रूर, best of luck, Anand ji ने कहा और कॉल कट कर दिया। आपको कुछ देर और बात करनी चाहिए थी उससे, कनिष्क ने कहा। हाँ, लेकिन मेरा ऐसे करने से वो फिर से गम में डूब जाती। अभी तो उसने किसी तरह खुद को समेटा होगा, आनंद जी ने कहा। हाँ, सही कहा आपने, कनिष्क ने जवाब दिया। अब तुम सो जाओ, सुबह जल्दी चलना है, आनंद जी ने कहा और अपने कमरे में चले गए। कनिष्क भी अपने कमरे में आ गया। उसने कमरे की लाइट्स बंद की और बड़ी सी खिड़की जिस पर एक बड़ा कांच लगा हुआ था उसके पास बैठकर बाहर आती जाती गाड़ियों को देखने लगा। जितनी रोशनी बाहर दिखाई दे रही थी उससे कहीं गुना ज़्यादा अंधेरा लोगों की ज़िंदगी में है, कनिष्क बड़बड़ाया। उसने अपना फ़ोन देखा, बारह बज चुके थे, लेकिन उसे अभी तक नींद नहीं आ रही थी। वो उठा और हेडफोन लगाकर बिस्तर पर पसर गया। इधर आरोही अपने दादाजी के कमरे में बैठी हुई थी। कमरे का सारा सामान सलीके से लगा हुआ था। आरोही बहुत कम ही इस कमरे में आया करती थी, लेकिन आज उसका यहाँ से जाने का मन ही नहीं कर रहा था। सच है, जब कोई दूर हो जाता है तभी उसकी याद ज़्यादा आती है, आरोही ने मन ही मन कहा और दादाजी की एक तस्वीर अपने हाथ में उठा ली। वो तस्वीर को निहार रही थी कि तभी उसे धुंधला दिखने लगा और आंसू उसकी आंखों से बह निकले। दादाजी, आपका कमरा हमेशा ऐसा लगता था जैसे यहाँ कोई रहता ही नहीं, लेकिन अब तो सच में यहाँ कोई नहीं रहने वाला था, आरोही ने कहा और दादाजी की कुर्सी पर बैठ गई। उस कुर्सी पर बैठे बैठे कब उसकी आंख लग गई उसे पता ही नहीं चला। सुबह हो चुकी थी। खिड़की से आती धूप आरोही के चेहरे पर पड़ी तो उसकी आंखें खुली। उसने दादाजी की तस्वीर को वापस रख दिया और कमरे से उठकर अपने कमरे में आ गई। आनंद जी और कनिष्क आरोही के घर आ चुके थे। आरोही तैयार होकर नीचे आई तो आनंद जी को बैठा देख बोली, आप कब आए? आनंद जी कुछ कहते कि तभी किसी ने कहा, बस अभी अभी। आरोही सीढ़ियों से उतरकर नीचे आ गई। आनंद जी ने आगे बढ़कर, अरिहंत तुम यहाँ? आरोही भी आनंद जी के पास आ गई और बोली, हाँ आप इस वक्त यहाँ, आपको तो ऑफिस जाना चाहिए था ना। अरिहंत एक वकील के साथ अंदर आया और सोफे पर बैठ गया। उसने घर के चारों तरफ नज़र घुमाई और बोला, बंगला तो अच्छा बनाया है अमर सिंह रायजादा ने। कहना क्या चाह रहे हैं आप? आरोही ने कहा। यही कि बंगला मुझे पसंद आया, अरिहंत ने जवाब दिया। आरोही उसके पास जाकर खड़ी हो गई और बोली, आपको पसंद आए या ना आए उससे हमें क्या? अरिहंत उठ खड़ी हुई और आरोही के कंधे पर हाथ रख बोले, बहू रानी, आपकी बातें आपको मेरे साथ आए वकील साहब समझा देंगे। वकील ने कुछ फाइल्स निकाली और आरोही को पकड़ा कर सुनाने लगा, मिस आरोही, ये आपके दादाजी की वसीयत है और इसमें उन्होंने अपने पूरे होशो हवास में लिखा है कि आरोही को मेरी संपत्ति का मालिक तभी बनाया जाए जब वो मिस्टर अरिहंत के बेटे करण से शादी करेगी। इतना कहकर वकील चुप हो गया और आरोही की तरफ देखने लगा। आरोही के साथ साथ आनंद और कनिष्क भी आश्चर्य में डूबे हुए थे। ये क्या बकवास है, आनंद जी ने कहते हुए वकील के हाथ से कागज़ लिए। उन्होंने एक नज़र उन दस्तावेजों पर डाली, फिर उन्हें टेबल पर फेंकते हुए कहा, ये सरासर गलत है, जाली कागज़ हैं ये। अमर जी आरोही को अपनी संपत्ति देने के लिए कोई शर्त क्यों रखेंगे भला? अरिहंत मुस्कुराया और बोला, कागज़ तो सौ प्रतिशत सच्चे हैं आनंद जी, आपने देखा नहीं, आपकी ही कंपनी के वकील के साइन हैं इन पर। आनंद जी अरिहंत के पास गए और सर्द आवाज़ में बोले, साइन झूठे भी बनाए जा सकते हैं अरिहंत। अरिहंत एक बार फिर सोफे पर पसर गया। उसने टेबल पर रखे पानी के गिलास को उठाया और एक घूंट पीकर कहा, मुझे पता था आप झूठ ही समझेंगे। एक काम कीजिए, अपने वकील को फ़ोन लगा लीजिए, उसे तो सब मालूम होगा ना। अमर जी उसे वसीयत में क्या लिखने के लिए कहा और क्या नहीं। आनंद जी ने कनिष्क की तरफ देखा तो कनिष्क ने हाँ में सर हिलाते हुए कंपनी के वकील को फ़ोन कर आनंद जी को थमा दिया। हेलो मिस्टर शर्मा, अमर जी ने अपनी वसीयत में क्या लिखा था? आनंद ने पूछा। आनंद जी, मिस्टर अमर जी ने अपनी वसीयत में लिखवाया था कि आरोही जो कि तब तक मालिक ना बनाई जब तक कि वो करण से शादी ना कर ले। उधर से जवाब आया। आनंद जी ने कनिष्क को फ़ोन वापस थमा दिया। कनिष्क ने फ़ोन को अपनी जेब में रखा और अपने पिता की तरफ देखने लगा। क्या हुआ आनंद जी, अब तो आपको यकीन हो गया होगा, या फिर और कोई सबूत चाहिए आपको? अरिहंत ने कहा। अरिहंत, तुम्हारी नीयत तो मैं शुरू से ही जानता हूँ, लेकिन मुझे ये उम्मीद नहीं थी कि अमर जी ऐसा कर सकते हैं। आनंद जी ने कहा। कोई मुझे बताएगा ये सब क्या हो रहा है? आरोही ने अपने माथे पर हाथ रखकर कहा, मैं बताता हूँ बेटा, अगर आपको आपके दादाजी की संपत्ति चाहिए तो आपको मेरे बेटे करण से शादी करनी होगी। अगर आप ऐसा नहीं करती तो अगले तीन दिनों में अपने आप ही आपकी सारी संपत्ति करण के नाम हो जाएगी। अब क्योंकि ये उनकी वसीयत है तो आप इसे कोर्ट में चुनौती भी नहीं दे सकती। फैसला आपके हाथ में है, सोच समझ कर जवाब दीजिएगा। और रही बात आपके चेयरमैन बनने की, वो अब भी संभव नहीं है। कहते हुए अरिहंत उठ खड़ा हुआ। अब मैं चलता हूँ, कहकर अरिहंत वहाँ से चला गया। आरोही सदमे में खड़ी रह गई। कनिष्क आरोही के पास आया और उसके कंधे पर हाथ रखकर उसकी आंखों में झांक कर बोला, सब ठीक हो जाएगा। आनंद जी भी आरोही के पास आ गए। आरोही बेटा देखो, अब जो भी फैसला होगा तुम्हें लेना होगा, क्योंकि अगर ये अमर जी का फैसला है तो हम चाह कर भी कुछ नहीं कर सकते, आनंद जी ने कहा। आरोही सोफे पर बैठ गई। उसके चेहरे पर लाचारी साफ नजर आ रही थी। दादाजी ऐसा कैसे कर सकते हैं? कनिष्क ने पानी का गिलास आरोही को देते हुए कहा, मुझे भी यकीन नहीं हो रहा है कि सर ऐसा कर सकते हैं। कुछ तो बड़ा चक्कर है इन सब में। आखिर क्या बात हो सकती है? मेरे पास तो कोई एक्शन का टाइम भी नहीं बचा। करण से शादी, आरोही ने कहा। हमें कुछ करना होगा, आनंद जी बोले। क्या कर सकते हैं? आरोही बोली। वसीयत में साफ है कि तुम्हें तुम्हारा हक लेने के लिए करण से शादी करनी होगी, तो फिर एक ही रास्ता है जो तुम अपना सकती हो, आनंद जी बोली। कैसा रास्ता? कनिष्क ने कहा। कॉन्ट्रैक्ट मैरिज, आनंद जी ने जवाब दिया। आरोही ने आनंद जी की तरफ देखा और फिर कहा, इसमें क्या होगा बेटा? इसमें तुम्हें करण से शादी तो करनी होगी, सिर्फ अपना हक लेने के लिए। सामान्य शादी जैसी इसमें कोई बात नहीं होगी। तुम उससे शादी की कुछ शर्तें रख सकती हो, आनंद जी ने कहा। हाँ, और तुम बखूबी समझती हो कि तुम्हें क्या शर्त रखनी है। और एक बार तुम मालिक बन गई कंपनी की तो तुम जो चाहो वो कर सकती हो। उस करण को तलाक भी दे सकती हो, कनिष्क ने कहा। सही कहा आप लोगों ने। आरोही उठ खड़ी हुई। ठीक है, फिर तुम कल अरिहंत को जवाब दे देना कि तुम तैयार हो, आनंद जी ने कहा और वहाँ से निकल गए। आरोही ने कनिष्क का हाथ पकड़कर उसे अपने पास सोफे पर बैठा लिया। कनिष्क ने अपने हाथों में आरोही के चेहरे को भर लिया, उसके होठों को निहारने लगा। आरोही ने अपने हाथों को कनिष्क की आंखों पर रख दिया और उसके करीब जाने लगी कि तभी कनिष्क उससे दूर हो गया। क्या हुआ? आरोही बोली। कनिष्क ने अपने कपड़े ठीक किए, फिर बोला, मुझे दाल में कुछ काला लग रहा है, तुम आराम करो, मुझे कुछ काम है, कनिष्क ने कहा और वहाँ से चला गया। आरोही उठकर अपने कमरे में आ गई। कनिष्क गाड़ी चला रहा था। तभी उसे आरोही के दादाजी की कुछ दिन पहले कही हुई बात याद आई। देखो बेटा कनिष्क, मुझे तुम पर पूरा भरोसा है कि तुम आरोही का ख्याल रखोगे। बस आरोही चेयरमैन बन जाए, फिर मैं उसका हाथ तुम्हारे हाथ में दूंगा। दादाजी आप परेशान मत होइए, उसे मैं अच्छे से संभाल लूँगा। तभी कनिष्क ने अचानक से गाड़ी रोक दी। अगर दादाजी चाहते थे कि मेरी शादी आरोही से हो, फिर करण का नाम क्यों दिया?
कनिष्क मन ही मन बड़बड़ाया, मुझे उस वकील से मिलना होगा। कहकर कनिष्क ने गाड़ी उस वकील के ऑफिस की तरफ घुमा ली। आरोही दादाजी के कमरे में बैठी हुई थी। दादाजी, आपने ऐसा फैसला क्यों लिया? आखिर क्या वजह रही इस तरह की वसीयत लिखने की? आरोही ने कहा और परेशान होकर अपने कमरे में वापस आ गई। आरोही अभी बिस्तर पर लेटी ही थी कि उसका फ़ोन बज उठा। उसने देखा तो कोई अननोन नंबर था। आरोही फ़ोन उठाया और कान पर लगा लिया। हेलो my sweet wifey, दूसरी तरफ से करण ने कहा। तुम्हें मेरा नंबर कहाँ से मिला? आरोही उस पर गुस्सा होते हुए बोली, अपनी होने वाली पत्नी का नंबर अगर पति नहीं रखेगा तो क्या सड़क वाले मवालियों के पास होगा? करण ने कहा, अगर मेरी मजबूरी ना होती तो मैं तुमसे शादी तो क्या तुम्हारी शक्ल तक नहीं देखती, आरोही ने कहा और फ़ोन कट कर दिया। गुस्से में आकर आरोही ने अपना फ़ोन ज़मीन पर फेंक दिया, जिससे वो स्विच ऑफ हो गया। इधर कनिष्क उस वकील के ऑफिस के बाहर खड़ा हुआ था। उसने एक नज़र ऑफिस के चारों तरफ देखा, फिर सीधा अंदर चला गया। अंदर रिसेप्शनिस्ट ने उसे रोका और काम पूछा। कनिष्क ने उससे वकील के बारे में पूछा तो रिसेप्शनिस्ट ने बताया कि सर कई दिनों से ऑफिस नहीं आए हैं। कनिष्क वहाँ से बाहर निकल आया। बाहर आकर उसने आरोही को कॉल किया तो स्विच ऑफ उसे सुनाई देने लगा। कनिष्क चिंता में पड़ गया। उसने गाड़ी आरोही के घर घुमा ली। कनिष्क दौड़ता हुआ आरोही के बंगले के अंदर गया और हॉल में खड़ा हो उसे पुकारने लगा। कनिष्क की आवाज़ सुनकर आरोही बाहर आई। उसने ऊपर से ही उसे कमरे में आने को कहा और वापस अपने कमरे में लौट गई। तुम ठीक हो ना? कनिष्क ने उसे गले लगाकर पूछा। हाँ मैं ठीक हूँ, मुझे क्या होगा? आरोही ने जवाब दिया। तुम्हारा फ़ोन क्यों स्विच ऑफ आ था आ रहा था? कनिष्क ने उससे पूछा। आरोही उससे दूर हो अपने पलंग पर बैठ गई। उसने कनिष्क को बुलाते हुए कहा, आओ बैठो पहले, कितनी चिंता में लग रहे हो। कनिष्क आरोही के पास गया, उसकी गोद में सर रख कर लेट गया। चिंता नहीं होगी तो और क्या होगा? अब बताओ, तुम्हारा फ़ोन वहाँ ज़मीन पर क्यों पड़ा हुआ है? आरोही ने उसे सारी बात बता दी और कनिष्क के माथे पर हाथ फेर कर बोली, मैंने तो कभी सोचा ही नहीं था कि मैं एक बॉडीगार्ड को अपना बॉयफ्रेंड बना लूँगी। कनिष्क ने उसकी तरफ देखा और बोला, मैंने भी कभी नहीं सोचा था इतनी अमीर लड़की को फंसा पाऊँगा। क्या मतलब? आरोही ने पूछा। कनिष्क खड़ा होते हुए बोला, मतलब ये कि मेरी teddy bear, I love you. Aarohi भी खड़ी हो गई और अपने पंजों पर उचक कर उसने कनिष्क के गालों को चूम लिया। कनिष्क अपने गालों पर हाथ से छूकर बोला, कर दिया ना गंदा, अब मुंह धोना पड़ेगा। आरोही हंसकर बोली, अच्छा तुम कहो तो तुम्हारे होठों को भी गंदा कर दूँ।
छोड़ो तुम ये सब, चलो मोबाइल खरीद कर लाते हैं, कनिष्क ने कहा और ज़मीन पर पड़ा आरोही का फ़ोन उठा लिया। आरोही कनिष्क का हाथ पकड़कर नीचे आ गई। उसे इस तरह जाते देख घर में काम कर रहे नौकर आपस में बोले, अमर जी की कम से कम ये इच्छा तो पूरी होनी ही चाहिए थी। कनिष्क जैसा लड़का आरोही के लिए पसंद कर उन्होंने सच में सही निर्णय लिया। हाँ, अब चुप रहो, मैडम को पता नहीं चलना चाहिए कनिष्क बाबा के बारे में, दूसरे नौकर ने कहा। कनिष्क और आरोही मॉल में एक मोबाइल की दुकान पर खड़े थे। कनिष्क ने आरोही को फ़ोन दिलवाया और बाहर आ गया। अब इसे मत फेंक देना, मेरी पूरी कमाई इसमें लग गई। अरे तो मैं पैसे दे देती हूँ तुम्हें, आरोही ने कहा। कनिष्क ने रुक कर उसकी तरफ देखा और कहा, गिफ्ट के पैसे नहीं लिए जाते टेडी बियर। आरोही ने मुस्कुराकर उसका हाथ पकड़ लिया और उसे फूड कोर्ट में ले आई। भूख लग रही है बॉडीगार्ड, आरोही ने कहा। ओके मालकिन, बताइए आप क्या खाएंगी? कनिष्क ने अपनी गर्दन झुकाकर कहा। मैं मैं जो तुम ले आओ, आरोही ने कहा और एक टेबल पर बैठ गई। कनिष्क ने दो पिज्ज़ा और दो आइसक्रीम ली। ये अलग अलग क्यों लाए हो? आरोही ने पूछा। मैडम, आपको लगता है एक में हम दोनों का पेट भर जाएगा? कनिष्क ने कहा। मुझे लगा एक में खाने से प्यार बढ़ेगा, आरोही बोली। एक में खाने से प्यार नहीं, बिल भरने से प्यार बढ़ता है, अब खाओ, कनिष्क ने कहा। आरोही हंसने लगी तो कनिष्क भी मुस्कुरा दिया। शाम हो चुकी थी। कनिष्क आरोही को उसके घर छोड़ अपने घर आ चुका था। इधर आरोही अपने कमरे में बैठी हुई ना जाने किस सोच में डूबी मुस्कुरा रही थी कि तभी हॉल में चिल्लाने की आवाज़ें आने लगी। आरोही, आरोही, कोई बड़े गुस्से में उसका नाम पुकार रहा था। आरोही हड़बड़ाकर खड़ी हो गई और भागकर नीचे आई तो उसने देखा कि करण हॉल में खड़ा हुआ था। आरोही उसके पास आ गई। क्या बात है, इस तरह मेरे घर में आकर शोर क्यों मचा रहे हो? आरोही ने भी ऊंचे स्वर में कहा। करण ने आगे बढ़कर उसे उंगली दिखाकर कहा, आवाज़ नीची कर बात करो, गलती करती हो और फिर तेवर भी दिखाती हो। कौन सी गलती? आरोही ने पूछा। तुम मेरी पत्नी बनने वाली हो और किसी और के साथ खुलेआम घूम रही हो। उस बॉडीगार्ड से दूर रहो, मुझे ये बिल्कुल भी पसंद नहीं आई, समझी? करण ने कहा और सोफे पर जाकर बैठ गया। तुमसे शादी के लिए हाँ नहीं कहा मैंने अभी, आरोही ने कहा। करण ने अपनी आवाज़ में थोड़ी गंभीरता लाई और कहा, तो कोई और ऑप्शन है तुम्हारे पास इसके अलावा? आरोही चुप रही। करण ने अपने पैर पर पैर रखा और कहा, जाओ जाकर पानी लेकर आओ। आरोही ने कुछ ही दूरी पर खड़ी अपनी नौकरानी को इशारा किया, तुम लेकर आओ, तुमसे कहा है, उससे नहीं, करण ने कहा। आरोही ने तीखी नज़रों से करण को देखा और फिर किचन में चली गई। उसने गिलास में पानी भरा और एक चम्मच पानी में डाल दी। बाहर आकर उसने गिलास करण को पकड़ा दिया।
गिलास में चम्मच दे, करण ने कहा, ये चम्मच क्या कर रहा है पानी में? आरोही ने आगे बढ़कर चम्मच गिलास से निकाल ली और कहा, ओह, गलती से रह गया। करण ने आंखें छोटी कर आरोही को देखा और पूछा, पानी में क्या मिलाया है? कुछ भी तो नहीं, आरोही ने जवाब दिया। करण ने पानी का गिलास बिना पिए ही टेबल पर रख दिया और उठ खड़ा हुआ। कल तक कुछ कुछ सोच लेना, नहीं तो बंगला खाली कर देना, उसने कहा और वहाँ से चला गया। इसकी तो मैं, आरोही ने गुस्से में कहा। जाने दो मैडम, आप अगर सही हैं तो आपका कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता, पास खड़ी नौकरानी ने कहा। आरोही ने चम्मच उसे पकड़ा दी और अपने कमरे में आ गई। रात हो चुकी थी। कनिष्क अपने लैपटॉप पर किसी को सर्च कर रहा था। यहाँ भी पूरी जानकारी नहीं है, कनिष्क बड़बड़ाया। उसने अपना फ़ोन देखा और आरोही को कॉल किया। आरोही जो कि बिस्तर पर लेटी हुई थी, उसने लपक कर फ़ोन उठाया। हेलो, आरोही ने कहा। क्या कर रही हो? कनिष्क ने पूछा। कुछ नहीं, आरोही ने जवाब दिया। सब ठीक है। कहाँ? अभी वो करण आया था, उसने कहा कि मैं तुम्हारे साथ घूमना फिरना बंद कर दूँ। आरोही ने शिकायती लहजे में कहा। अच्छा, ऐसा बोला वो? उसे सबक सिखा दूँ क्या? कनिष्क ने कहा। नहीं, अभी नहीं, अभी मेरी प्रॉपर्टी मेरे पास आ जाने दो, उसके बाद उसे देख लेंगे, आरोही ने कहा। हाँ, ऐसे देखेंगे कि दुनिया को दिखाने लायक नहीं रहेगा, कनिष्क ने कहा। उसकी बात सुन आरोही हंसने लगी। अच्छा सुनो, कल सुबह कल ग्यारह बजे कोर्ट में शादी करने जा रही हूँ उससे। अरिहंत को भी सुबह ही बताऊंगी। तुम आनंद अंकल के साथ तैयार रहना, आरोही ने कहा। तुमने शर्तें सोच ली? कनिष्क ने कहा। हाँ, अब बस कल देखना, वो शादी करके भी शादी की तरह नहीं रहेगा, आरोही ने कहा। ठीक है, अब आराम से सो जाओ, अपना ख्याल रखना, कनिष्क ने कहा। तुम जाओ ना सुलाने, तुम आ जाओ ना सुलाने, आरोही बोली। गुड नाइट, कनिष्क ने कहा और फ़ोन कट कर दिया। खड़ूस, आरोही ने कहा और फ़ोन एक तरफ रख दिया। सुबह हो चुकी थी। आनंद जी हॉल में परेशान से टहल रहे थे। कनिष्क कमरे से बाहर निकल कर आया तो उन्हें इस तरह परेशान देखकर बोला, क्या हुआ डैड? आनंद जी ने कनिष्क को देखा और कहा, पता नहीं क्यों ऐसा लग रहा है कि कुछ गलत हो रहा है। ये बाजी हाथ में होकर भी हाथ में नहीं लग रही है। आप परेशान हैं इसलिए ऐसा लग रहा है, चिंता मत कीजिए, सब ठीक हो जाएगा, कनिष्क ने कहा और जूते पहनने लगा। तुम कहाँ जा रहे हो? आनंद जी ने पूछा। दस बज चुके हैं, ग्यारह बजे आरोही ने कोर्ट में बुलाया है, उसने अब तक सारी तैयारियां कर ली होगी, कनिष्क ने कहा। ठीक है, मैं भी चलता हूँ, आनंद जी बोले। हाँ चलिए, कनिष्क ने कहा और गाड़ी की चाबी ले नीचे आ गया। थोड़ी देर में आनंद जी भी गाड़ी में आ गए। कनिष्क ने गाड़ी स्टार्ट की और कोर्ट की तरफ बढ़ा ली। इधर आरोही कोर्ट में बैठी हुई थी।
और अपने डॉक्यूमेंट तैयार करवा रही थी। हमारे वकील नहीं आए क्या कोर्ट में? आरोही ने दूसरे वकीलों से पूछा। नहीं मैम, वो मिस्टर शर्मा छुट्टी पर हैं शायद, उसे जवाब मिला। ठीक है, आपने सब डिटेल्स में लिख दिया ना? आरोही ने पूछा। जी, आप एक बार चेक कर लें, वकील ने कहा। नहीं ठीक है, अब चेक वही लोग करेंगे, आरोही ने कहा और आनंद जी को फ़ोन मिलाया। अंकल कहाँ हैं आप? आरोही ने पूछा। हम बस आ गए, कोर्ट के बाहर ही हैं। यहाँ मीडिया आई हुई है तो अंदर जाने का रास्ता देख रहे हैं। अगर गाड़ी से उतरा तो पीछे पड़ जाएंगे ये लोग, आनंद जी ने कहा। आप एक काम कीजिए, पीछे के रास्ते से आइए, मैं भी वहीं से आई थी। ना जाने इन लोगों को खबर किसने की, आरोही बोली। अरिहंत के सिवा और कौन है? आनंद जी बोले। जी, अब आप लोग आ जाइए, आरोही ने कहा। कनिष्क ने गाड़ी कोर्ट के पीछे कर ली। आनंद जी और कनिष्क कोर्ट में आ चुके थे। कनिष्क को आता देख आरोही खुश हो गई। आपको आने में कोई परेशानी तो नहीं हुई ना? आरोही ने आनंद जी की तरफ देखकर कहा। नहीं, कोई परेशानी नहीं हुई, लेकिन ये करण और अरिहंत नहीं आए अब तक, आनंद जी बोले। फ़ोन तो किया था मैंने, पता नहीं क्यों नहीं पहुँचे अब तक, आरोही बोली। पहुँचेंगे तो तब ना, जब उन्हें इंटरव्यू देने से फुर्सत मिले। कनिष्क ने खिड़की से नीचे झांक कर देखा और कहा। आरोही और आनंद जी भी खिड़की के पास आ गए। उन्होंने देखा अरिहंत और करण मीडिया वालों से बातें कर रहे थे। आरोही ने अपना फ़ोन निकाला और करण का नंबर डायल किया। करण के फ़ोन उठाते ही उसने कहा, मीडिया वालों के सामने दांत निकाल लिए हों तो अब ऊपर चले। आओ बच्चे। बच्चा किसको कहा? करण ने दांत पीसते हुए कहा। जिसने सुना उसको, आरोही ने कहा और फ़ोन कट कर दिया। अपना ख्याल रखना वहाँ जाकर, और ध्यान रहे कि किसी भी ब्लैंक पेपर पर या कहीं भी बिना सोचे समझे अपना साइन मत करना, कनिष्क ने कहा। हाँ, पूरा ध्यान रखूँगी, आरोही बोली। ध्यान रखने की बारी तो अब मेरी है बहुरानी। अरिहंत मुस्कुराते हुए अंदर आ गया। उसके पीछे पीछे करण भी था। कोर्ट में अब अरिहंत और करण मौजूद थे। आरोही ने मुस्कुराकर वकील की तरफ देखा तो वकील ने कुछ कागज़ अरिहंत के सामने कर दिए। ये क्या है? अरिहंत ने पूछा। पढ़ लीजिए, आरोही बोली। अरिहंत ने कागज़ पकड़ते पढ़ने शुरू किए और एक एक लाइन के बाद उनके चेहरे पर मुस्कान और बड़ी होती जा रही थी। हमें सब मंजूर है, अरिहंत ने कहा। लेकिन डैड, इसमें क्या लिखा हुआ है? करण ने पूछा। बेटा, तुम खाली मैरिज नहीं बल्कि कॉन्ट्रैक्ट मैरिज करने जा रहे हो, अरिहंत ने कहा। कॉन्ट्रैक्ट मैरिज? करण अचंभे से बोला। हाँ, और इसमें कुछ नियम और शर्तें लागू हैं, जैसे कि शादी के बाद तुम और आरोही एक कमरे में नहीं रहोगे, पति पत्नी जैसी कोई बात नहीं होगी। ये सिर्फ आरोही को उसकी संपत्ति दिलाने के लिए की जा रही शादी है, अरिहंत ने कहा। अरिहंत की बात सुनकर करण हंसने लगा और आरोही के पास आकर बोला, अरेंज मैरिज में जैसा प्यार आपने आप होता है, उसी तरह तुम्हें भी मुझसे प्यार हो जाएगा आरोही। मैं तुम्हें अपना बनाने में कोई कमी नहीं छोड़ूंगा। तुम चाहे जो भी कर लो, मैं और तुम कभी हम नहीं हो सकते, आरोही ने कहा। वो तो देखा जाएगा, अभी शादी कर लें, करण ने आरोही के गालों को छूकर कहा। तो कनिष्क ने मुष्टियाँ भींच ली और वहाँ से निकलकर बाहर खड़ा हो गया। कुछ देर में कोर्ट की सारी प्रतिक्रिया पूरी हो गई। करण और आरोही ने अपने अपने साइन कर मैरिज सर्टिफिकेट ले लिए। आनंद जी ने आगे आकर कहा, लीजिए अरिहंत जी, जैसी वसीयत में लिखा था हो गया। अब आपके पास जो वसीयत की कॉपी है उसे कोर्ट में जमा करवा दीजिए, जिससे सारी संपत्ति की मालिक आरोही को माना जाए। अरे आनंद जी, इतनी भी क्या जल्दी है, अभी तो आरोही को हमें घर ले जाने दीजिए, काम की बातें हम कल ऑफिस में कर लेंगे, अरिहंत ने कहा। ठीक है, जैसी आपकी मर्जी, आनंद जी ने कहा और बाहर आ गए। चले माइफी, करण ने आरोही का हाथ पकड़ा। आरोही ने उसका हाथ झिड़क दिया और बाहर आकर कनिष्क से कहा, मुझे घर ले चलो। लेकिन तुम्हें अब हमारे घर जाना होगा, अरिहंत ने कहा। अपना सामान लाने अपने घर जा रही हूँ, बाद में आ जाऊँगी, आरोही ने जवाब दिया। नहीं, अब तुम्हें हमारी इज्जत करनी चाहिए, हम नया सामान ले आएंगे, लेकिन तुम अभी हमारे घर चल रही हो, अरिहंत ने सख्ती से कहा। आरोही ने नज़र भर कर कनिष्क को देखा और गुस्से से नीचे आ गई। नीचे आकर करण ने आरोही के लिए गाड़ी का दरवाज़ा खोला और उसे बैठने के लिए कहा। आरोही गाड़ी में बैठ गई और करण आगे ड्राइविंग के लिए आ गया। आरोही, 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 तुम जानती हो कितना खुश हूँ मैं आज। All thank to Amar uncle, अगर वो ना होते तो मैं बदला कैसे लेता तुमसे मेरी जान, करण बोला। कैसा बदला? आरोही ने उसकी तरफ देखा। करण ने अपना हाथ आरोही के सिर पर रखा और उसे सहलाते हुए कहा, उस थप्पड़ की गूंज अब भी मेरे कानों में गूंज रही है। जब तक तुम्हारे गालों को जी भर कर चूम नहीं लूँगा तब तक शांति नहीं मिलेगी मुझे। आरोही ने उसका हाथ अलग कर उसे उंगली दिखाते हुए कहा, खबरदार जो कुछ उल्टा सीधा सोचा भी तो तुम कॉन्ट्रैक्ट के खिलाफ नहीं जा सकते। करण हंस पड़ा, कॉन्ट्रैक्ट का क्या है, एक पति अपनी पत्नी को प्यार भी नहीं कर सकता। मैं तुम्हारी पत्नी नहीं हूँ, समझे तुम, आरोही ने कहा। करण ने गाड़ी स्टार्ट कर दी और अपने घर ले जाने लगा। इधर सभी जगह न्यूज जंगल में आग की तरह फैली हुई थी। बिजनेस टाइकून अमर जी की एक वसीयत और दौलत के लिए उनकी पोती ने अपना भविष्य कंपनी के एमडी के बेटे के नाम किया।
करण तेज गति से गाड़ी चला रहा था। उसके बगल वाली सीट पर बैठी आरोही बार बार अपने उड़ते बालों को ठीक करने में लगी हुई थी। परेशान होकर उसने कांच ऊपर करना बेहतर समझा और दरवाजे का कांच बंद कर दिया, लेकिन करण ने गाड़ी का कांच दोबारा खोल दिया और कहा, मुझे तुम्हारे उड़ते हुए बाल और उन्हें संभालने की कोशिश करते हुए तुम्हारे ये हाथ बहुत पसंद आ रहे हैं। इन्हीं हाथों से जब थप्पड़ मारने का दम है तो बाल संभालने का नहीं है क्या? आरोही ने उसकी तरफ देखा। उसका चेहरा गुस्से से लाल हो रहा था। उसने फ़ोन में एक तरफ देखा तो कनिष्क के कई सारे मैसेज पड़े हुए थे। आरोही ने करण के सामने मैसेज देखना ठीक ना समझा और फ़ोन एक तरफ कर लिया। इधर कनिष्क वकील मिस्टर शर्मा के घर पहुंचा हुआ था। मिस्टर शर्मा की पत्नी कनिष्क के लिए पानी लाई और उसे देते हुए कहा, कोई काम था आपको? हाँ, वो मिस्टर शर्मा दिखाई नहीं दे रहे, कनिष्क ने कहा। वो तो कई दिनों से घर नहीं आए। आखिरी बार जब बात हुई थी तब कहा था कि शहर से बाहर जा रहे हैं किसी काम से, उसके बाद से बात नहीं हुई, उन्होंने जवाब दिया। तो आपने फिर फ़ोन लगाने की कोशिश नहीं की? कनिष्क ने पूछा। नहीं, अक्सर वे बाहर ही रहते हैं क्लाइंट्स के चक्कर में तो कई बार हफ्तों तक घर नहीं आते, इसलिए मैंने पूछा नहीं। कोई ज़रूरी बात है क्या? कनिष्क ने पानी का गिलास ख़त्म किया और खड़े होकर कहा, नहीं, कोई ऐसी ज़रूरी बात नहीं है। जब वो आ जाएंगे तब उनके ऑफिस में ही मिल लूँगा। मिस्टर शर्मा की पत्नी ने कनिष्क को मुस्कुरा के विदा किया। कनिष्क अपने घर आ गया। सारे रास्ते भर वो यही सोचता रहा, अगर मिस्टर शर्मा छुट्टियों पर गए हैं तो किसी का फ़ोन क्यों नहीं उठा रहे हैं और अरिहंत का फ़ोन कैसे उठा लिया था। कनिष्क ने एक बार फिर आरोही को मैसेज किया, लेकिन कोई जवाब नहीं आया। तुम ठीक तो हो ना? कनिष्क बड़बड़ाया और बिस्तर पर पसर गया। आरोही अरिहंत मैंशन के दरवाजे पर खड़ी हुई थी। करण उसके बगल में था। उसने आरोही के कंधे पर हाथ रखा और कहा, चलो अंदर, यहाँ कोई आरती की थाली लिए तुम्हारा स्वागत नहीं करेगा। आरोही ने अपना कदम बढ़ा लिया। अरिहंत जो कि पहले ही आ चुका था, हॉल में बैठा हुआ था। उसने आरोही को आता देखा। बड़ी देर लगा दी बहुरानी आपने, आइए अपने कमरे में आराम कर लीजिए। आरोही घर में इधर उधर देखने लगी। अरिहंत ने करण से कहा, जाओ इन्हें कमरा तो दिखा दो। करण ने आरोही का हाथ पकड़ा और उसे ले जाने लगा कि आरोही हाथ छुड़ाकर बोली, मैं खुद चल सकती हूँ। आरोही की तेज आवाज़ सुन घर में काम कर रहे नौकर उसकी तरफ देखने लगे और किचन में मौजूद करण की माँ ने बाहर झांका तो अरिहंत ने उन्हें आंखों के इशारे से अंदर होने को कहा। ना जाने क्यों करण की माँ के चेहरे पर अलग खुशी नजर आ रही थी। करण आरोही को अपने कमरे में ले आया और बोला, अब से ये हमारा कमरा है। और उसके करीब जाने लगा। आरोही ने उसे ज़ोर से धक्का दिया और अपने से दूर कर ज़मीन पर गिरा दिया। आगे बढ़कर आरोही ने उसे उंगली दिखाकर कहा, तुम अगर शर्तों को नहीं मानोगी तो तुम बहुत बुरा होगा तुम्हारे लिए। करण उठ खड़ा हुआ। उसने आरोही की बाह को पकड़ा और उसे नीचे ले जाने लगा। तब से प्यार से बात कर रहा हूँ, समझ नहीं आता तुझे। लातों के भूत बातों से नहीं मानते हैं ना। अब देख तेरे साथ क्या करता हूँ। कहते हुए करण ने उसे स्टोर रूम में ढकेल दिया। आरोही लड़खड़ाती हुई स्टोर रूम में पड़ी पुरानी टेबल से जा टकराई, जिससे उसके सिर से चोट लग गई और खून बहने लगा। करण की माँ भागते हुए आरोही के पास गई और उसे संभालते हुए उन्होंने आरोही के माथे से बहते खून की अपने दुपट्टे से साफ किया और उसे सहलाने लगी। करण वहाँ से निकलकर बाहर चला गया। आरोही ने किसी तरह अपनी आंखें खोलकर करण की माँ को देखा तो वो चौंक गई। आरोही ने अपनी अपनी आंखें पोंछकर करण की माँ को गौर से देखा और अचानक ही मुँह उसके मुँह से निकल पड़ा, अमृता आंटी आप? करण की माँ की आंखें बड़ी हो गई। उन्होंने ना में सर हिलाते हुए आरोही को चुप रहने का इशारा किया और वहाँ से बाहर आ गई। बाहर बैठे अरिहंत ने उन्हें देखा और कहा, समझा दो उसे भी जल्दी, ताकि तुम्हारी मदद करने लगे वो। अरिहंत की पत्नी ने हाँ में गर्दन हिला दी। आरोही ने अपना फ़ोन निकाला और कनिष्क को मैसेज किया, मैं ठीक हूँ, बार बार मैसेज मत करना, जब मुझे ज़रूरत होगी तब मैं कॉल करूँगी। I love you. Kanishka को मैसेज भेजकर उसने सारे मैसेज डिलीट कर दिए। पूरा दिन आरोही स्टोर रूम में भूखी प्यासी बैठी रही। अरिहंत घर से जा चुका था और करण भी घर पर नहीं था। मौका पाकर करण की माँ आरोही के पास खाना और पानी लेकर आई। पानी की बोतल आरोही ने एक बार में ही ख़त्म कर दी। करण की माँ ने मुस्कुराते हुए आरोही के चेहरे पर हाथ फेरा और उसे खाना खिलाने लगी। खाना खाने के बाद आरोही ने पूछा, अमृता जी आप तो अमेरिका में थी ना, फिर यहाँ कब आई? अमृता जी ने प्लेट साइड में रखी और आंखों में पानी भरकर कहा, मुझे यकीन नहीं था कि तुम मुझे पहचान पाओगी। आरोही ने उनके आंसू पोंछे और कहा, कैसे नहीं पहचानती, मॉम के पास खुद से ज़्यादा उनकी सहेलियों की तस्वीरें थी। आपकी तस्वीर देख देख कर ही बड़ी हुई हूँ, आपको कैसे भूल जाती। आप तो मॉडलिंग किया करती थी, फिर यहाँ कैसे? अमृता जी ने एक गहरी सांस छोड़ी और कहा, आज से पच्चीस साल पहले मैं अमेरिका से इंडिया एक फैशन कॉन्टेस्ट में अपनी फ्रेंड्स की शादी में आई हुई थी। मेरा इस दुनिया में तुम्हारे मॉम डैड के अलावा कोई नहीं था। वहीं मेरे दोस्त और मेरा परिवार वाले थे। शादी के बाद वो लोग ऑस्ट्रेलिया में बस गए और मैं यहाँ फंस गई।
वो दिन मुझे अच्छे से याद है जब मैं कॉन्टेस्ट में जीत कर अपने घर जा रही थी। उस दिन वहाँ अरिहंत भी मौजूद था। उस कॉन्टेस्ट में उसने मुझसे अपने साथ एक फ़ोटो खिंचवाने को कहा। मैंने हाँ किया तो वो मेरे करीब आकर मुझे गलत तरीके से छूने लगा। मैंने मीडिया के सामने ही उसे तमाचा जड़ दिया और शायद वही मेरे जीवन की सबसे बड़ी गलती थी। उस दिन बदले की आग ने उसने मुझे किडनैप किया और अपने घर ले आया। यहाँ किसी को कोई चिंता नहीं कि मैं कहाँ गायब हो गई। अपने घर लाने के बाद से ये मेरे साथ ज़बरदस्ती करने लगा और फिर एक दिन करण पैदा हुआ। मैं यहाँ से कभी आज़ाद हो ही नहीं पाई। फिर एक दिन किसी तरह मैंने तुम्हारी माँ को खबर की कि मैं ज़िंदा हूँ और यहाँ हूँ। उस दिन तुम सब ऑस्ट्रेलिया से वापस आ चुके थे। मेरे बारे में सिर्फ तुम्हारी माँ को पता था और उस दिन ही उनका एक्सीडेंट हो गया। बाद में मालूम हुआ कि तुम ज़िंदा बच गई हो और वापस ऑस्ट्रेलिया चली गई हो और फिर एक बार मैं यहाँ से नहीं निकल पाई। आरोही की आंखों में आंसू बह चले थे। उसने कहा, मैं तो ये सोच कर ही कांप रही हूँ कि आपके ऊपर क्या क्या बीती होगी। मुझे समझ नहीं आता कि तुम्हारे दादाजी ऐसा फैसला कैसे ले सकते हैं, वो तुम्हें इस नरक में कैसे ढकेल सकते हैं। अमृता जी ने कहा, अगर ऐसा ना होता तो मैं आपको कैसे ढूंढ पाती। आरोही ने कहा। उनकी बात सुन अमृता जी ने उसे गले से लगा लिया। आरोही अमृता से मिलकर खुश तो थी, लेकिन तभी उसका बहुत कुछ जानना बाकी था। अमृता ने उसे देखा और फिर कहा, आरोही, मुझे नहीं पता तुम इस बात को सुन भी पाओगी या नहीं, लेकिन तुम्हारे माँ बाप की मौत का कारण भी अरिहंत ही है। आरोही की आंखें बड़ी हो गई। उसने अमृता की तरफ आश्चर्य और गुस्से से मिश्रित भाव से देखा और कहा, क्या कहा आपने? अमृता ने उसके हाथों को थाम लिया और कहा, हाँ, तुमने एकदम सही सुना। अरिहंत हमेशा से कंपनी का मालिक बनना चाहता था, इसलिए उसने तुम्हारे माँ बाप का एक्सीडेंट करवा दिया था। अमृता की बात सुन अचानक आरोही के दिमाग में कुछ कौंधा। वह बोली, तो क्या दादाजी का एक्सीडेंट भी एक्सीडेंट नहीं था? अमृता ने हाँ में सर हिलाते हुए कहा, हाँ, इस बात की भी पूरी संभावना है, लेकिन तुम्हारे दादाजी ने तो वसीयत में करण से शादी करना लिख दिया था, फिर ये उन्हें क्यों मरवाएंगे? आरोही खड़ी हो गई। उसने कहा, नहीं आंटी, दादाजी की वसीयत में क्या है ये खुद दादाजी जानते हैं। यहाँ तक कि उन्होंने आनंद जी को भी कुछ नहीं बताया था, तो फिर अरिहंत को कैसे बताया? तो अब क्या करोगी तुम? अमृता ने पूछा। अब मैं नहीं, हम करेंगे जो करना है, चलिए बाहर चलते हैं, आरोही ने कहा। हम बाहर नहीं जा सकते, यहाँ के गार्ड्स को ऑर्डर है कि हम यहाँ से कहीं नहीं निकल सकते, अमृता ने कहा। अच्छा, तो आपके पास नींद की गोलियाँ हैं क्या? आरोही ने पूछा। हाँ, अरिहंत रोज़ लेता है, अमृता ने बताया। ठीक है, तो आज का खाना हम मिलकर बनाएंगे, आरोही ने कहा और अमृता का हाथ पकड़ लिया।
दोनों बाहर आ गई और रात के खाने की तैयारी करने लगी। जैसे ही करण और अरिहंत आए, आरोही को किचन में देख करण ने कहा, डैड, लगता है रस्सी भी जल गई और बल्ब भी चला गया। उसकी बात सुनकर आरोही ने अमृता की तरफ देखा और आंख मारी। अमृता उसे देख मुस्कुराई और बोली, लकीर पिटते रह जाएंगे ये लोग बस। अरिहंत खान खाने की टेबल पर बैठ गया और बोला, बेटा आओ आज आरोही के हाथ का बना हुआ खाना खाते हैं। आरोही ने खाना लाकर दोनों को परोस दिया और वापस किचन में आ गई। उसने वाटर फिल्टर का तार हटाया और नींद की गोलियों का पाउडर उसमें मिक्स कर दिया। आपको पूरा यकीन है ना, घर के नौकर, सिक्योरिटी गार्ड्स सब इसमें से ही पानी पीते हैं? आरोही ने पूछा। अमृता ने हाँ में सर हिलाया और पास आकर कहा, तुम्हें पूरा विश्वास है ना कि वो लोग इससे बेहोश ज़रूर होंगे? आरोही ने अमृता के कंधे पर हाथ रखा और कहा, हाँ, क्योंकि ये नॉर्मल डोज से कहीं ज़्यादा है। अमृता मुस्कुरा दी। अरिहंत और करण खाना खा चुके थे। करण किचन में आया और आरोही का हाथ पकड़कर उसे ले जाने लगा। आरोही अमृता को देख मुस्कुरा दी और उसके साथ चल दी। क्या हुआ, अब अकल ठिकाने आ गई तुम्हारी? करण ने कहा। आरोही ने कमरे का दरवाज़ा बंद किया और करण को बिस्तर पर धक्का देकर कहा, हाँ समझ आ गया मुझे, लव मैरिज अरेंज मैरिज से ज़्यादा मज़ा कॉन्ट्रैक्ट मैरिज में है। करण हंसने लगा और बोला, डैड सच में कमाल है। आरोही बिस्तर पर उसके करीब आ गई और उसके ब्लेजर से एक पट्टी निकाल कर बोली, तो चलो क्यों ना आज की रात को यादगार बनाया जाए। करण ने आरोही के गालों को छुआ और कहा, वाह, तुम तो मेरी सोच से कहीं गुना आगे निकली, मैं ऐसी ही लड़की चाहता था। आरोही मुस्कुरा दी और आगे बढ़कर आंखों पर पट्टी बांध दी। मैं बहुत एक्साइटेड फील कर रहा हूँ डार्लिंग। आरोही अपनी हंसी दबाते हुए बोली, अरे अभी तो एक सीन ही हुआ है, पूरी पिक्चर बाकी है। कहकर आरोही ने उसके हाथ भी बांध दिए और पैरों की तरफ बढ़ गई। क्या तुम पैर भी बांधोगी? करण बोला। आरोही ने गुस्से से उसकी तरफ देखा और फिर प्यार से कहा, हाँ तुम रुको तो सही अभी। उसके बाद धीरे धीरे आरोही ने करण के पैर भी बांध दिए। खाने में नींद की दवाई मिली होने की वजह से करण पर बेहोशी छाने लगी थी। उसने शरीर की हलचल कम होने लगी थी। आरोही ने उसे अच्छे से बांध दिया और उसके मुंह पर टेप लगाकर कमरा बंद कर बाहर आ गई। इधर अमृता जी अरिहंत को देख रही थी जो कब का सो चुका था। आरोही ने उन्हें देखा और कहा, आप खड़ी क्यों हैं, बांध दीजिए ना, ये जाग गया तो। अमृता जी ने कहा, तो बंधा होने के बाद कहाँ जाएगा? आरोही बोली। ठीक है, अमृता जी ने कहा और अरिहंत को रस्सियों से बांध दिया। अब तक सभी नौकर और चौकीदार सो चुके थे। आरोही घर के सभी सीसीटीवी कैमरे बंद किए और अमृता जी के पास आ गई। आंटी, मैं चलती हूँ, इन लोगों के जागने से पहले आ जाऊंगी, आरोही ने कहा और वहाँ से निकल गई। कनिष्क अपने कमरे में खिड़की के पास बैठा हुआ बार बार आरोही के मैसेज को पढ़ रहा था। कुछ देर बाद वो उठा और अपने फ़ोन में गज़ल चालू कर स्पीकर से कॉन्टैक्ट कर बिस्तर पर आ गया। हमको किसी के गम ने मारा, ये कहानी भी सही है। पूरा घर गज़ल से गूंज उठा। अपने कमरे में बैठे आनंद जी भी उस गज़ल को सुनने लगे। कनिष्क धीमे धीमे नींद में खोने लगा कि तभी स्पीकर पर गज़ल ख़त्म होकर कुछ और प्ले होने लगा। वो ऑडियो सुनकर आनंद जी कनिष्क के कमरे की तरफ आए। कनिष्क भी अब उठ चुका था। अब इस वकील का क्या करना है, जाने दें या अभी और रखें? काम तो इसने कर ही दिया है अरिहंत सर का। प्लीज़ मुझे जाने दो, मैंने वो सब कर दिया जो आप लोगों ने कहा था, अब तो छोड़ दो। अमर जी की वसीयत का झूठ भी बोल दिया, प्लीज़ छोड़ दो मुझे। ओए, फ़ोन चालू है, काट जल्दी से। और फिर ऑडियो ख़त्म हो गया। ये क्या था? रिकॉर्डिंग चालू थी तुम्हारे फ़ोन की? आनंद जी ने कनिष्क की तरफ देखा। कनिष्क ने हाँ में सर हिलाया। ये तो वकील मिस्टर शर्मा हैं। अब तो हमारे सामने सच आ गया, आरोही को फंसाया गया है, कनिष्क ने कहा। आनंद जी कनिष्क के पास आ गए। तुम्हें आरोही को बताना चाहिए ये सब, लेकिन अगर वसीयत झूठ थी तो असली वसीयत में क्या लिखा हुआ था वो सब मैं नहीं जानता, लेकिन करण से शादी तो बिल्कुल नहीं लिखी होगी। मैं अभी अरिहंत के पास अरिहंत के घर जाता हूँ, कनिष्क ने कहा। और मैं कंपनी जाता हूँ, मीटिंग बुलाता हूँ सभी शेयर होल्डर्स की। तुम ये ऑडियो क्लिप मुझे सेंड करो, आनंद जी ने कहा और निकल गए। कनिष्क भी अब अरिहंत के घर के लिए निकल चुका था। रात के बारह बज चुके थे। आरोही रास्ते में थी। उसने अपना फ़ोन देखा तो स्विच ऑफ हो चुका था। उसने गाड़ी में चार्जिंग पर लगाया और स्पीड बढ़ा ली। लगभग एक घंटे बाद वो अपने घर आ चुकी थी। घर के सभी नौकर उसे देख खुश थे। मैडम, आप ठीक हैं? आपके सिर पर चोट कैसे? अभी इसका टाइम नहीं है, गाड़ी में मेरा फ़ोन रखा है, ले आओ और अंदर चार्जिंग पर लगा दो, कहते हुए आरोही भागकर अपने दादाजी के कमरे में आई। उसने कमरे में चारों तरफ देखा और फिर एक एक कर सभी अलमारी दराज खोलने लगी कि तभी उसकी नज़र दीवार पर लगी एक घड़ी, एक बड़ी घड़ी पर गई जिसका टाइम रुका हुआ था। आरोही उस घड़ी के पास गई और जाकर खड़ी हो गई।
इस तरफ कभी ध्यान क्यों नहीं गया मेरा, कहकर उसने घड़ी को वहाँ से हटाया तो एक छुपी हुई अलमारी सामने आई। उसमें प्लास्टिक बैग में एक फाइल रखी हुई थी। आरोही ने फाइल निकाली और उसके पन्ने पलटने लगी। तभी उसकी नज़र एक पन्ने पर आकर रुक गई जिसमें कुछ बिंदुओं पर वो रुक गई। मैं पूरे होश से हवास में ये घोषणा करता हूँ कि मेरे बाद मेरी चल अचल संपत्ति जिस पर भी मेरा हक है, जो मेरे अधीन है, आरोही को बिना किसी विवाद के दी जाए। आरोही जिससे चाहे शादी करे और शादी करने पर उसकी संपत्ति का तीस प्रतिशत उसके पति को दिया जाए। आरोही ने फाइल बंद कर दी। उसके चेहरे के भाव बार बार बदलने लगे। वो ज़मीन पर बैठ गई और तभी फाइल में में से एक छोटा सा कागज़ निकल गया जिस पर कुछ लिखा हुआ था। आरोही ने कागज़ को उठाया और पढ़ने लगी, जो उसके दादाजी का पत्र था। आरोही, तुम बहुत होशियार हो, मैं जानता हूँ कि मेरे बाद कंपनी को अच्छे से संभाल पाओगी। मैंने कभी तुम्हारे किसी फैसले पर उंगली नहीं उठाई, ना तुम्हें कुछ करने से मना किया। मुझे बहुत अच्छा लगेगा अगर तुम मेरी एक बात मानो। ये मैं तुमसे वैसे नहीं कह सकता क्योंकि मुझे पता नहीं तुम कैसी प्रतिक्रिया व्यक्त करोगी। जब तुम चेयरमैन के पद पर बैठोगी तब ये पत्र किसी के हाथ से तुम्हें भिजवाऊंगा और उम्मीद है तुम उस पत्र लाने वाले से शादी करो। मुझे कनिष्क बहुत पसंद है, वो हर तरह से तुम्हारे लिए बेहतर है। मैंने उसे तुम्हारा बॉडीगार्ड इसलिए बनाया ताकि तुम उसे समझ सको और अपने मन से एक व्यक्ति के तौर पर निर्णय ले सको, ना कि उसे आनंद के बेटे के रूप में देखकर। और मुझे विश्वास है कि कनिष्क ने अब तक तुम्हारा दिल जीत लिया होगा, इसलिए मेरी बात मानो तो उसे ही अपना जीवन साथी चुनना। तुम्हारा दादा। पत्र पढ़कर आरोही की आंखों से आंसू बहने लगे। वो फाइल को सीने से लगाकर फूट फूट कर रोने लगी। आपने पहले कुछ क्यों नहीं कहा दादू? आरोही ने सिसकते हुए कहा। आरोही उठ खड़ी हुई और वहाँ से बाहर आ गई। उसने अपना फ़ोन लिया और कनिष्क का नंबर डायल करने लगी। कनिष्क अरिहंत मेंशन के अंदर अमृता जी के सामने खड़ा सभी नौकरों को बेहोश देख रहा था। तो कौन हो तुम, अब बताओगी? अरिहंत के आदमी हो? अमृता जी ने कहा। कनिष्क का फ़ोन बार बार बजे जा रहा था। उसने देखा तो आरोही का फ़ोन था। उसने अमृता को हाथ से इशारा किया और फ़ोन उठाया। हाँ आरोही बोलो। कनिष्क, आरोही ने कहा। कहाँ हो तुम और क्या हुआ, इतनी परेशान क्यों हो? कनिष्क ने कहा तो अमृता जी के माथे पर भी सिकन आ गई। मैं अपने घर पर हूँ, आरोही ने कहा। क्या? मैं अभी आ रहा हूँ, कनिष्क ने कहा और जाने लगा। रुको, मैं भी चलती हूँ, अमृता जी ने कहा। आप हैं कौन? कनिष्क ने पूछा।
मैं करण जैसे बेटे की माँ और अरिहंत की पत्नी हूँ। अमृता जी ने अपना परिचय दिया, लेकिन वो तो करण को जन्म देते वक्त मर चुकी थी। कनिष्क ने कहा, वो सब झूठ था। अमृता जी ने कहा, ठीक है, चलिए जल्दी, कनिष्क ने कहा और बाहर निकल गया। अमृता जी ने दरवाज़ा बंद किया और कनिष्क के साथ गाड़ी में बैठ गई। आनंद जी ऑफिस आ चुके थे और सभी मेंबर्स की जबान पर एक ही सवाल था कि रात के दो बजे मीटिंग क्यों बुलाई गई है। आनंद जी ने सभी को ऑडियो क्लिप सुनाई और बोलना शुरू किया, आप सबने सुन लिया, अरिहंत की सच्चाई है ये। उसने न सिर्फ वकील को किडनैप किया है बल्कि चेयरमैन सर को मारने की साजिश भी रची है। आप लोग उस पर आंख मूंद कर भरोसा करते हैं ना, और कंपनी के खिलाफ लिए गए उसके फैसलों में उसका साथ देते हैं। उसने कई ला उसने कई लालच दिए होंगे आपको, तो अब सुधर जाइए। उसके पापों का घड़ा अब टूटने वाला है। कल सुबह की सात बजे की मीटिंग में जो भी उपस्थिति होगा, मैं समझ जाऊंगा कि उसने अरिहंत का साथ छोड़ दिया है। Meeting dismiss. आनंद जी बाहर आ गए और पुलिस को कॉल कर दिया। कनिष्क आरोही के घर आ चुका था। आरोही कहाँ है? कनिष्क ने आते ही पूछा। नौकरों ने दादाजी के कमरे की तरफ इशारा किया। कनिष्क भागता हुआ उसके पास आया। आरोही ने कनिष्क को देखा और उसकी आंखों से आंसू बहने लगे। कनिष्क भी आरोही को देख उतना ही भावुक हो उठा। उसने किसी तरह अपने आंसू को बहने से रोका, लेकिन कामयाब ना हुआ। उसके भी आंसू बह निकले। तुम ठीक हो ना? उसने दूर से खड़े खड़े ही पूछा। आरोही उसकी तरफ भागती हुई बढ़ी और गले से जा लगी। कनिष्क ने आरोही को कसकर पकड़ लिया। तुम बहुत बुरे हो, तुमने भी मुझे कुछ नहीं बताया, आरोही ने बिलखते हुए कहा। I am sorry, मुझे माफ़ कर देना। मैंने तो बस अंकल से वादा किया था कि वो नहीं कहेगा तब तक नहीं बताऊंगा। वैसे भी वो खुद बताने वाले थे, कनिष्क ने अपनी सफाई में कहा। चुप करो तुम अब, आरोही ने उससे दूर हटकर कहा। ये तुम्हारे माथे पर चोट। कनिष्क ने उसके माथे को छूकर कहा। वो सब छोड़ो, ये देखो दादाजी की असली वसीयत। आरोही ने कनिष्क को फाइल थमा दी। कनिष्क ने फाइल पढ़ी और आरोही की तरफ देखकर कहा, इसका मतलब मैं तीस प्रतिशत का असली हकदार हूँ, वो करण नहीं। कनिष्क की बात सुन आरोही ने उसके ऊपर मुक्के बरसाने शुरू कर दिए। अरे अरे सॉरी, कनिष्क ने कहा और आरोही को पकड़ लिया। लेकिन करण और अरिहंत ने ऐसा क्यों किया? आरोही बोली, तुम्हारी दौलत के लिए और तुमसे करण का बदला लेने के लिए, अमृता जी ने आकर कहा। कनिष्क ने आरोही को छोड़ दिया। मैं डैड को कॉल करता हूँ, कहकर वो बाहर आ गया। आनंद जी पुलिस के साथ अरिहंत के बंगले पर पहुँच चुके थे। उन्होंने कनिष्क का कॉल उठाया और कहा, बेटा तुम आरोही को लेकर थाने आ जाना, जब मैं कॉल करूँ तो।
इतना कहकर उन्होंने कॉल कट कर दी। पुलिस की टीम में अरिहंत के बंगले के पास सर्चिंग की और बंगले के पीछे बने स्टोर रूम में से वकील को आज़ाद किया। करण और अरिहंत बेहोश पड़े हुए थे। पुलिस ने उन्हें उठाया और थाने ले आई। आनंद जी ने कनिष्क को कॉल किया और सभी को थाने बुला लिया। लगभग चार बज चुके थे। अरिहंत और करण को होश आया और खुद को थाने में देख दोनों के होश उड़ गए। सामने खड़ी अमृता ने आगे आकर अरिहंत के गाल पर तमाचा जड़ दिया और कनिष्क ने आगे आकर करण को थप्पड़ मार दिया। पुलिस वालों ने कनिष्क को रोका तो वो आरोही के वा, पास वापस आ गया। वकील को हॉस्पिटल में भर्ती करवा दिया गया। अब बताओ, आरोही के माता पिता की तरह ही तुमने अमर जी को भी मरवाया है? इंस्पेक्टर ने अरिहंत से पूछा। अरिहंत ने एक नज़र सभी को देखा और वो समझ गया अब कोई रास्ता नहीं बचा है, तो उसने हाँ में सर हिला दिया। उसके सिर हिलाते ही इंस्पेक्टर ने उसे थप्पड़ मारा। किडनैपिंग, हत्या, धोखा, कुछ छोड़ा भी है तुमने अरिहंत? आनंद जी ने आगे आकर कहा। मेरे मॉम डैड दादाजी को मारकर तुमने मुझे अनाथ बना दिया। अब सड़ो सारी ज़िंदगी जेल में अपने बेटे के साथ। कंपनी का मालिक बनना था ना तुम्हें, तो मेहनत करते किसी का खून क्यों किया? गलत रास्ते से पाई हुई कामयाबी, धन दौलत, ऐसो आराम की ज़िंदगी जलती हुई मोमबत्ती की तरह है जो एक ना एक दिन पिघल कर बुझती ज़रूर है और आज तुम्हारी सारी मोम ख़त्म हो गई। आज की पूरी रात तुम्हारे लिए अंधेरी रात बनी रही। अब सुबह की पहली किरण तुम यहाँ से इस जेल से देखोगे, आरोही ने कहा और वहाँ से बाहर आ गई। कड़ी से कड़ी सज़ा दिलवाऊंगी मैं तुम्हें, जो इतने साल तुमने मुझे टॉर्चर किया है उसका बदला चुन चुन कर लूँगी तुमसे अरिहंत, अमृता ने कहा। आरोही के पास आ गई। आरोही ने अमृता को देखा और उसका हाथ पकड़ लिया। आपको ये हिम्मत बहुत पहले दिखानी चाहिए थी, अमृता जी ने हाँ में सर हिला दिया। आनंद जी और कनिष्क भी बाहर आ गए। अब घर चलें, कनिष्क ने कहा। सभी लोग गाड़ी में बैठ गए और आरोही के घर आ गए। हॉल में बैठकर सभी ने राहत की सांस ली। पूरी रात से कोई सोया नहीं था। अब हमें सोना चाहिए, वैसे भी पाँच बज चुके हैं, जल्दी ही मीडिया को पता चल जाएगा और फिर सबको इंटरव्यू के लिए अच्छा भी तो दिखना है, आरोही ने कहा तो सभी हंस पड़े। सही कहा, मैं भी अब चलता हूँ, काफ़ी सारा पेपर वर्क निपटाना है, तुम आरोही का ख्याल रखना, आनंद जी ने कनिष्क की तरफ देखकर कहा। ओके डैड, आप चिंता मत कीजिए, कनिष्क ने कहा। आंटी जी आप यहीं रुक जाइए, मैं आपको रूम दिखा देती हूँ, आरोही ने कहा और अमृता जी को रूम तक छोड़ने आ गई। कनिष्क कमरे में आ चुका था।
आरोही जब कमरे में पहुंची तो कनिष्क ने बाहें फैला दी। आरोही ने कमरा बंद किया और कनिष्क के गले जा लगी। कनिष्क ने आरोही के गालों को चूम लिया और आरोही ने पंजों पर खड़े होकर उचक कर अपने होंठ उसके होंठ पर रख दिए। कनिष्क ने आरोही को गोद में उठाया और बेड पर ले आया। आरोही को बेड पर लेटाकर वो बेड से नीचे बैठ आरोही का चेहरा देखने लगा। आरोही ने उसे इस तरह से देखा और कहा, क्या देख रहे हो? कनिष्क ने उसके गालों पर हाथ फेरा और कहा, तुम्हारी आंखें कितनी प्यारी हैं। ऐसा लगता है कि दुनिया की सारी चमक इन्हीं में समा गई है और जब मैं इन आँखों में खुद को देखता हूँ तो जान पाता हूँ कि मैं असल में क्या चाहता हूँ। मुझे मेरी सारी ज़िंदगी तुम्हारी इन आँखों में नज़र आती है। मुझसे कभी दूर मत होना, नहीं तो मेरी ज़िंदगी भी मुझसे दूर हो जाएगी। आरोही ने कनिष्क के हाथों को चूमा और कहा, I promise, कभी नहीं जाऊंगी और अगर गई तो तुम्हें ये हक देती हूँ कि तुम मुझे वापस ले आओ, चाहे कुछ भी कहूँ मैं, फिर भी मुझे मत छोड़ना। और अगर मैं कभी कुछ ना भी बता पाऊँ तो तुम मुझसे पहले उस बात को जान लेना, कनिष्क ने कहा। और खाने के लिए हमेशा ही दो प्लेट लाना, क्योंकि एक में पेट नहीं भर पाएगा। आरोही बोली, ऐसा लग रहा है जैसे हमें भी कॉन्ट्रैक्ट साइन करके ही शादी करनी होगी, इतनी शर्तें जो हैं हमारी, कनिष्क ने कहा। हाँ, अब बॉडीगार्ड से शादी करूँगी तो शर्तें तो होगी ही। क्या मालूम कब किसी ने ज़्यादा सैलरी का झांसा दिया और मेरे बॉडीगार्ड को फंसा लिया तो, आरोही ने कहा। कनिष्क आरोही के पास आ गया और उसके बगल में जाकर बोला, तुम पकड़ कर रखना बस। उसकी बात सुनते ही आरोही ने उसे जकड़ लिया और दोनों ही हंसने लगे। ये कहानी यहीं पर ख़त्म हो जाती है। इसको मैंने दो भागों में ही ख़त्म कर दिया है। अब मिलती हूँ अपनी पहली कहानी वजह तुम हो के साथ, जो कि हमारे दो चैनल पर अपलोड होगी। शायद कह भी नहीं सकते, हो सकता है इसी पर ही अपलोड करूँ। तो चलिए फिर मिलती हूँ उस कहानी के साथ। अगर मैंने अपने दोनों चैनल पर उस कहानी को अपलोड किया तो लिंक मैं आप लोगों को दे दूँगी। आप लोग लिंक के ज़रिए उस कहानी के सभी भाग को सुन सकते हैं। चलिए फिर मिलती हूँ उस कहानी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।